नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। तो आज मैं आपको एक और वशीकरण का ऐसा उपाय बताऊंगी जिससे आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं, अपनी मनचाही चीजों की प्राप्ति कर सकते हैं या फिर कहें अपने बिगड़े काम बना सकते हैं। और यह उपाय बहुत ही सरल है। यह उपाय जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वह है नाभि पर उंगली रखकर किसी को भी किया जा सकता है अपने वश में, ऐसा उपाय। तो इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, लेकिन आप सोच रहे होंगे कि बहुत अजीब सा उपाय है, आखिरकार नाभि पर उंगली रखकर कौन करता है किसी का वशीकरण। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप नाभि पर उंगली रखकर किसी का भी वशीकरण कर सकते हैं और इस उपाय को करने से बहुत से लोगों को लाभ भी हुआ है। तो चलिए आप नोट कीजिए कि कैसे करना है ये उपाय, क्योंकि इस उपाय को करने के बाद आपकी समस्या दूर हो जाएंगी, आप किसी को भी अपने वश में कर लेंगे। क्योंकि आप कभी-कभी ऐसा सोचते होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन यह बिल्कुल सच है, क्योंकि हमारे गुरुजी हैं वह सिद्ध गुरुजी हैं। जैसे हम आपको बताएंगे उस हिसाब से अगर आप वह कार्य करेंगे तो 100% आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, अपनी नाभि पर उंगली रखिए। अपनी नाभि पर उंगली रखने के बाद आपको एक मंत्र पढ़ना होगा 7 बार, जो है वशीकरण का मंत्र। मंत्र ध्यान से सुनिएगा। ओम नमो कामेश्वरी वश्य, ओम नमो कामेश्वरी वश्य, करू करू। ये आपको मंत्र बोलना है। मंत्र मैं एक बार फिर से दोहरा देती हूँ। ओम नमो कामेश्वरी वश्य, ओम नमो कामेश्वरी वश्य, करू करू। इस मंत्र का आपको जाप करना है और इस उंगली को अपनी नाभि पर रखना है। जब आप मंत्र का जाप कर रहे हो, अपनी नाभि पर उंगली रख लें और उस इंसान का ध्यान अपने मन में लगातार करते रहें जिसको आप पाना चाहते हैं। इस मंत्र का जाप आपको सिर्फ 7 बार करना है और उसी इंसान का ध्यान करते रहना है जिसको आप वश में करना चाहते हैं। तो जैसे ही आप ये उपाय करेंगे, मात्र 7 घंटे के अंदर, दावा करती हूँ मात्र 7 घंटे के अंदर वह इंसान आपके बस में होगा। ऐसा करते ही वह इंसान आपके वश में तो होगा ही, साथ ही आपकी सारी बातें मानने लगेगा। अगर आपके पास इस उपाय को करने में कोई समस्या आ रही हो या आप चाहते हो कि इस उपाय को किस तरीके से किया जाए, पूर्ण रूप से जानना चाहते हो, विस्तार पूर्वक जानना चाहते हो, तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, आप इन नंबरों पर हमारे गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं। क्योंकि हमारे गुरुजी जब तप करते हैं, बहुत सारी सिद्धियां प्राप्त करते हैं और उसके बाद ये वशीकरण के सरल और सटीक उपाय आप तक पहुंचाते हैं। तो आप जरूर इन नंबरों पर संपर्क करें, हमारे गुरुजी से प्राप्त करें यह सटीक उपाय और मुझे दें आज्ञा। जय माता दी।